ग्रिह मंत्री अमित्षा के हिंदी पर दिये गए बयान का विरोध तेज हो गया है। केरल के मुख्य मंत्री पिनराई विजयन ने शाहा परतावनज कसा की हिंदी पर इस तरहर जोड़ देना भाशा के नाम पर नई जंग शुरू करना है। उन्होंने इसे संग का एजे उन्होंने कहा कि जरूरत है कि देश की एक भाशा हो जिसके कारण विदेशी भाशाओं को जगह न मिले। इसी को याद रखते हुए हमारे स्वतंतरता सेनानियों ने राज भाशा की कलपना की थी और इसके लिए हिंदी को स्विकार किया। हिंदी देश को एक कर सका थी। यह धारणा घलत विजय ने फेस्बुक पोस्ट पर लिखा पूरे देश में विरोट के बावजूद हिंदी के लिए ग्रिह मंत्री अमित्षा का जोर देना यह दिखाता है कि संग परिवार भाशा के नाम पर नई जंग शुरू कर रहा है। यह धारणा घलत है कि केवल हि हिंदी ही पूरे राष्ट को एक कर सकती है। उत्तर पूर्व और दक्षिन के लोग हिंदी नहीं बोलते हैं। हिंदी थोपने पर नकारात्मक प्रतिक्रियाएं आएंगी यह जोरी ने कहा संग का एजेंडा है कि हिंदी को राष्ट भाशा के तौर पर लागू किया जाए संग की विचार धारा एक देश, एक भाशा और एक संस्कृति की है, इसे स्विकार नहीं किया जा सकता। हमारे समवेदान में सूचिबध सभी भाशाय राष्ट्रिय भाशाय हैं। हिंदी सनवाद की भाशा के तौर पर उभर सकती है, लेकिन इसे थोपे जाने की कोई भी कोशिश केवल नकारात्मक प्रतिक्रियाओं को ही जन्म देगी और ऐसा पहले भी हो चुका है। सभी भाशाओं को बराबरी का दरजा दिया जाना चाहिए। हिंदी सभी भारतियों की मात्रि भाशा नहीं है। क्या आप क्रिप्या इस देश की विभेनता और अलग-अलग मात्रि भाशाओं की सुन्दर तकी तारीफ कर सकते हैं। एमडी एमके चीफ वाइको ने कहा था कि भारत में अगर हिंदी थोपी गई तो देश मट जाएगा। हमारे पास केवल एक हिंदी इंडिया होगा। उधर पस्चिम मंगाल की मुखे मंत्री ममता बनर जी ने कहा था कि हमें सभी भाशाओं और संस्कृतियों का बराबर समान करना चाहिए।